नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की प्राइम टाइम खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। गुजरात सरकार ने हाल ही में अपनी क्षमा नीति के तहत बिल्किस बानो केस के सभी दोषियों की रिहाई को मंजूरी दे दी है, जिसके बाद 15 अगस्त को उन्हें गोधरा उप कारागृह से रिहा कर दिया गया। इस मामले की आलोचना करते हुए कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ट्वीट के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला किया है और सरकार पर काफी गंभीर आरोप लगाए हैं। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि उन्नाव भाजपा एमएलए को बचाने का काम, कठुआ बलात्कारियों के समर्थन में रैली, हाथरस बलात्कारियों के पक्ष में सरकार और गुजरात बलात्कारियों की रिहाई और सम्मान, अपराधियों का समर्थन महिलाओं के प्रति भाजपा की ओछी मानसिकता को दर्शाता है। ऐसी राजनीति पर शर्मिंदगी नहीं होती प्रधानमंत्री जी। बिल्किस बानो केस में राहुल गांधी पूरी तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेरने में लगे हुए हैं। उन्होंने कल भी एक ट्वीट किया था जिसमें लिखा था कि 5 महीने की गर्भवती महिला से बलात्कार और उनकी 3 साल की बच्ची की हत्या करने वालों को आजादी के अमृत महोत्सव के दौरान रिहा किया गया। नारी शक्ति की झूठी बातें करने वाले देश के महिलाओं को क्या संदेश दे रहे हैं? प्रधानमंत्री जी, पूरा देश आपकी कथनी और करनी में अंतर देख रहा है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राजस्थान के जालोर में दलित छात्र की हत्या के मामले में कांग्रेस मुख्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया है। पुलिस ने कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले लिया है। राजधानी दिल्ली में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राजस्थान के जालोर में दलित छात्र की हत्या के मामले में कांग्रेस मुख्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस ने कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले लिया है। प्रदर्शन कर रहे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को दिल्ली पुलिस ने बस में भरकर थाने ले गई। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस मुख्यालय का घेराव करते हुए पीड़ित परिवार को 1 करोड़ रुपए का मुआवजा और परिवार के एक सदस्यों को सरकारी नौकरी की मांग की जा रही है। बता दें कि राजस्थान के जालोर में 20 जुलाई को तीसरी क्लास में पढ़ने वाले छात्र की एक शिक्षक ने पिटाई कर दी थी, जिसके बाद 9 साल के मासूम बच्चे की मृत्यु होने से पूरा देश आहत है और इंसाफ की मांग करते हुए देश भर से कैंडल मार्च निकाला जा रहा है। वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट कर कहा कि इस केस की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में कराई जाएगी। दलित छात्र की पिटाई से मौत के बाद विपक्षी दल लगातार कांग्रेस को घेर रहे हैं।
मध्य प्रदेश के जबलपुर में आर्थिक अपराध शाखा ईओडब्ल्यू ने आय से अधिक संपत्ति से जुड़े एक मामले में शहर के क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय आरटीओ के एक अधिकारी और उनकी पत्नी के तीन ठिकानों पर छापा मारकर 16 लाख रुपए नगद बरामद किए हैं और अन्य संपत्तियों का खुलासा किया है। मध्य प्रदेश के जबलपुर में आर्थिक अपराध शाखा ने आय से अधिक संपत्ति से जुड़े एक मामले में शहर के क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय आरटीओ के एक अधिकारी और उनकी पत्नी के तीन ठिकानों पर छापा मारकर 16 लाख रुपए नगद बरामद किए और अन्य संपत्तियों का खुलासा किया है। मध्य प्रदेश पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ईओडब्ल्यू के अधिकारियों ने गुरुवार को ये जानकारी दी है। ईओडब्ल्यू के पुलिस अधीक्षक देवेंद्र सिंह राजपूत ने बताया कि छापे में अधिकारी और उनकी पत्नी के पास आय के ज्ञात स्रोतों की तुलना में 650 गुना अधिक संपत्ति होने का खुलासा हुआ है। उन्होंने कहा कि आय से अधिक संपत्ति की शिकायत मिलने के बाद आरटीओ अधिकारी संतोष पॉल और उनकी आरटीओ कार्यालय में लिपिक के पद पर काम करने वाली उनकी पत्नी लेखा पॉल के घर पर छापेमारी बुधवार देर रात हुई है। उन्होंने आगे बताया कि तलाशी के दौरान ईओडब्ल्यू ने 16 लाख रुपए नगद, आभूषण और कुछ दस्तावेज बरामद किए हैं। जांच में दंपति के पास पांच मकान, एक फार्म हाउस, एक कार, एक एसयूवी और दो दोपहिया वाहन मिले हैं। उन्होंने कहा कि छापे की कार्रवाई अभी जारी है। वहीं पॉल और उनकी पत्नी के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक कानून के संबंधित प्रावधानों के तहत मामला दर्ज किया गया है। पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चैटर्जी और उनकी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी को एसएससी घोटाला मामले में 31 अगस्त तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। कोर्ट में पेशी के दौरान पार्थ और अर्पिता के वकील ने दोनों को जमानत देने के लिए अपील की थी, जिसका ईडी ने विरोध किया है।
पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चैटर्जी और उनकी करीबी अर्पिता मुखर्जी को राहत देने से कोर्ट ने इनकार कर दिया है। शिक्षा घोटाले से जुड़े मामले में कोर्ट ने दोनों को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। न्यायिक हिरासत समाप्त होने पर पार्थ चैटर्जी और अर्पिता मुखर्जी को आज कोर्ट में पेश किया गया था। पार्थ चैटर्जी की जमानत याचिका पर ईडी द्वारा विरोध किए जाने के बाद दोनों को 31 अगस्त तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बता दें कि पश्चिम बंगाल स्कूल सेवा आयोग द्वारा की गई शिक्षकों की भर्ती में हुई अनियमितताओं की जांच के सिलसिले में ईडी ने पिछले महीने पार्थ चैटर्जी और अर्पिता मुखर्जी को गिरफ्तार किया था।
महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में स्थित हरिहरेश्वर तट के पास संदिग्ध नाव मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। मुंबई को हाई अलर्ट किया गया है। वहीं विधानसभा में महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने घटना को लेकर जानकारी दी है।
महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में स्थित हरिहरेश्वर बीच के पास गुरुवार को एक संदिग्ध नाव बरामद हुई है। जब उसकी तलाशी ली गई तो उसमें कई हथियार मिले हैं। हालांकि इस नाव के साथ कोई शख्स नहीं मिला है। ऐसे में पूरे जिले में अलर्ट घोषित कर दिया गया है। इस घटना के कुछ देर बाद भरदखोल में एक लाइफ बोट मिली है जिसमें कोई मौजूद नहीं था। इस वजह से शक और ज्यादा बढ़ गया है। साथ ही सभी के मन में ये सवाल उठ रहे हैं कि ये कोई आतंकी घुसपैठ तो नहीं है जो 26/11 जैसे हमलों को अंजाम देने आए हो। वहीं विधानसभा में महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने घटना को लेकर जानकारी दी है। उन्होंने कहा, रायगढ़ जिले के समुद्र तट पर एक बोट पाई गई है जिसमें तीन ए के फोर्टी सेवन और उसके साथ उसका अम्यूनिशन व बोट के कुछ कागजात पाए गए हैं। इस घटना की सूचना मिलने के बाद तुरंत महाराष्ट्र पुलिस ने और एटीएस ने सभी जगह नाकाबंदी कर तफ्तीश शुरू कर दी गई है।
अब बोट के बारे में पुख्ता जानकारी हमारे पास आ गई। ये बहते हुए आई है, इसके मालिक भी असर्टन हुए हैं, उसको जिन्होंने, अ, अ, रेस्क्यू किया है वो भी सारा असर्टन हुआ है। इसलिए मैंने प्राथमिक जानकारी दिया। इससे ज़्यादा जानकारी मैं आज नहीं दे पाऊंगा। वो सारी जानकारी हम इकट्ठा कर रहे हैं, कुछ जानकारी हमारे पास आई है, पूरी जानकारी आने के बाद वो भी आपको दी जाएगी।
ये भी बताया जा रहा है कि रायगढ़ में मिली ये संदिग्ध बोट दरअसल एक डिस्ट्रेस बोट है जो खराब मौसम और रफसी यानी समुंदर के चलते बह रही थी। ओमान ने मदद कर इस बोट में सवार चार लोगों की जान बचाई थी। इस बोट को टो करके ओमान ले जाया जा रहा था, लेकिन उसी दौरान इसकी रस्सी टूट गई और बोट तेज बहाव में बह गई थी और बहते हुए ये बोट भारत पहुंच गई। वहीं इस मामले में अधिक जानकारी के लिए भारतीय तटरक्षक बल की एक टीम जांच कर रही है।
हरियाणा के हिसार जिले के आदमपुर में स्कूली बच्चे नवीन ने 8 अगस्त को रेलवे ट्रैक पर कटकर सुसाइड कर लिया। इस मामले में पुलिस ने निजी स्कूल के प्रिंसिपल के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, परंतु आरोपी की गिरफ्तारी न होने पर परिजनों में आक्रोश फैला हुआ है। इसके चलते मृतक बच्चे के परिजनों ने गुरुवार को लघु सचिवालय और हिसार के रेलवे थाने के बाहर भी रोष प्रदर्शन किया है।
गौरतलब है कि हिसार में नवीं कक्षा के छात्र ने कार्यवाहक प्रिंसिपल की पिटाई के डर से ट्रेन के आगे कूदकर आत्महत्या कर ली थी। इस मामले में एक वीडियो फुटेज भी सामने आई है जिसमें कार्यवाहक प्राचार्य बच्चे के साथ मार पिटाई करता हुआ दिखाई दे रहा है। पुलिस ने मृतक छात्र के परिजनों की शिकायत पर कार्यवाहक प्राचार्य के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर छानबीन शुरू कर दी है। पुलिस ने बच्चे का पोस्टमार्टम करवाकर शव को परिजनों के हवाले कर दिया है। रेलवे पुलिस के डीएसपी गुरदयाल सिंह आरोपी की गिरफ्तारी के लिए टीमों का गठन कर चुके हैं। पुलिस का दावा है कि मामले की जांच की जा रही है और जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वहीं परिजनों का आरोप है कि पुलिस इस मामले में ढील बरत रही है। घटना की सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस को सौंप दी गई है, जिसमें स्कूल प्रिंसिपल बच्चों की पिटाई करता हुआ दिखाई दे रहा है। स्कूल में म्यूजिक रूम में कई ऐसी घटना हुई है जिसमें बच्चों को मानसिक रूप से प्रताड़ित किया गया।
म्यूजिक रूम में डबल बेड लगा हुआ है। वहीं मानसिक प्रताड़ना से स्तब्ध बच्चे ने रेल के आगे कूदकर अपनी जान दे दी है। अभिभावकों का आरोप है कि स्कूल प्रिंसिपल ने बच्चे को बुरी तरह से पीटा, लेकिन रेलवे पुलिस ने अब तक प्रिंसिपल को गिरफ्तार नहीं किया है। पीड़ित परिजनों ने स्कूल के सचिव व कार्यवाहक प्राचार्य के बंसीधर को गिरफ्तार करने की मांग की और रेलवे थाने के बाहर भी रोष प्रदर्शन किया है।
प्राइम टाइम खबरों में अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।